माँ लक्ष्मी कहती हैं जो रात को सोने से पहले झाड़ू के नीचे दबा देगा ये गुप्त चीज, वो बनेगा करोड़पति। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Shubh Mangal में। घर में इस जगह चुपके से झाड़ू के नीचे छुपा दे ये चीज, माता लक्ष्मी करेंगी धन की वर्षा अपने हाथों से, आपकी आने वाली पीढ़ी भी करेगी पैसों पर राज। दोस्तों, झाड़ू के हम आपको कुछ ऐसे खास उपाय बताएंगे जिनको अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में माता लक्ष्मी जी धन की वर्षा करेंगे। झाड़ू का हम आपको वो नियम बताने वाले हैं जिससे आपको पता चलेगा कि झाड़ू को किस दिशा में रखना शुभ होता है, झाड़ू कब बदलनी चाहिए, झाड़ू को लेकर आपको ऐसी कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए जो वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है, वरना आपके जीवन में आपको गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, झाड़ू का सीधा तात्पर्य और सीधा संबंध माता लक्ष्मी जी से होता है। किसी भी व्यक्ति को अगर झाड़ू का सही उपाय सीख लिया और झाड़ू का सही तरीके से उपाय कर लिया जो हमारे वास्तुशास्त्र में, धर्म शास्त्र में लिखा हुआ है, तो मान के चलिए आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। दोस्तों, आप एक बात जान लीजिए कि हर कोई जानता है झाड़ू को कभी भी रात में नहीं लगाना चाहिए, लेकिन हमारे हिंदू शास्त्रों में कुछ उल्लेख लिखे हुए हैं झाड़ू को लेकर कि मतलब झाड़ू लगाने के शुभ मुहूर्त कब है, झाड़ू कब सही समय पर लगानी चाहिए जिससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा हो, आपके घर की जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म हो जाए। दोस्तों, जैसे कि हमने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, झाड़ू का सीधा संबंध माता लक्ष्मी जी से होता है। कहा गया है कि माता लक्ष्मी जी को झाड़ू बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है। अगर कोई भी व्यक्ति ठीक तरीके से झाड़ू का प्रयोग कर रहा है तो निश्चित रूप से उसको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। उस व्यक्ति के जीवन काल में कभी भी धन संबंधित परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पर और आपके पूरे परिवार पर सदैव बना रहे तो कमेंट बॉक्स में तुरंत ही लिख दीजिए जय माँ लक्ष्मी। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में घर को मंदिर माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि हमें अपने घर को साफ सुथरा रखना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि अगर हम प्रतिदिन साफ सफाई करते हैं तो हमारे घर पर माता लक्ष्मी जी वास करने आती हैं। अगर हमारे घर में रोज साफ सफाई हो रही है तो हमारे घर में कभी भी गरीबी, दरिद्रता परेशान नहीं करेगी। वहीं दूसरी तरफ अगर हमारे घर में साफ सफाई नहीं होती है, हमारा घर गंदा पड़ा रहता है, तो हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है, हमारे घर में गरीबी, दरिद्रता आ जाती है और वास करने लगती है, जिससे हमारे घर की बरकत रुक जाती है। दोस्तों, आज एक बात आप जान लीजिए, जब भी आप रात में सोने जाते हैं तो एक बात का ध्यान रखिएगा, रात्रि के समय ही आपके घर में नकारात्मक शक्तियां, काला जादू, काली शक्तियां प्रवेश करती हैं। लेकिन अगर आप लोग वास्तुशास्त्र के हिसाब से प्रतिदिन झाड़ू लगा रहे हैं और सही मुहूर्त पर लगा रहे हैं तो कोई भी शक्ति जो आपके घर पर रात में प्रवेश कर रही है वो आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएगी। दोस्तों बहुत ध्यान दीजिएगा जो आपको हम बताने जा रहे हैं। वास्तुशास्त्र के अध्ययन नंबर इकहत्तर में साफ साफ लिखा हुआ है, जब भी सूर्योदय होता है आपको सूर्यदेव के बाद ही तुरंत ही झाड़ू लगा देना चाहिए। अगर आप सूर्योदय के बाद झाड़ू लगाते हैं, आपके घर की नकारात्मक शक्तियां चली जाती हैं, वो आपके घर से चली जाती हैं और आपके घर पर सकारात्मक शक्तियों का वास हो जाता है। कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि हमारे वास्तुशास्त्र के हिसाब से सबसे अच्छा समय झाड़ू लगाने का होता है सूर्योदय का समय। लेकिन किसी कारणवश अगर हम नहीं लगा पाते हैं तो दोपहर से पहले अगर आप झाड़ू लगा लेते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा शुभ है। इससे ये होता है कि माता लक्ष्मी जी अवश्य ही आपके घर पर वास करने आती हैं। एक बात पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, झाड़ू को लेकर वास्तुशास्त्र धर्मशास्त्र में कुछ नियम है जिसके अगर आपने पालन कर लिया तो निश्चित रूप से आपको माता लक्ष्मी जी की कृपा मिलेगी। आपके जीवन काल की कई तरह की जो परेशानियां हैं आपके जीवन से खत्म हो जाएंगी। दोस्तों झाड़ू एक बहुत ही कॉमन सी चीज है, ये एक ऐसी चीज है जो हर घर में मिल जाती है और हर घर में इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन कई लोगों को और मैक्सिमम लोगों को झाड़ू के नियम पता ही नहीं है, जिसकी वजह से वो जाने अनजाने ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे नाखुश हो जाती हैं। आपके पास पहले पैसा आ रहा था, अब वो पैसा आना बंद हो गया है, तो इसका मुख्य कारण क्या होता है? जरूर आपने ऐसी कोई गलती कर दी है जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो गई हैं। और उसका एक मुख्य कारण हो सकता है कि आप झाड़ू का उस तरीके से पालन नहीं करते हैं, झाड़ू का उस प्रकार से प्रयोग नहीं कर रहे हैं जिस प्रकार से वास्तुशास्त्र में लिखा हुआ है। दोस्तों अगर आप भी ये वीडियो लास्ट तक अंत तक देख लेते हैं, झाड़ू के वह उपाय सीख लेते हैं जो आपको हम बताने जा रहे हैं, निश्चित रूप से आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। आपके जीवन काल में धन संबंधित कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। आपके जीवन काल से गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट, दिक्कतें सब हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। दूसरी तरफ आपके घर पर धन का आगमन शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके लिए धन के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन काल में आकस्मिक धन से आपको प्राप्ति होगी और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगी। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले जाकर के वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो कुछ चीजें जिनका आपको ध्यान रखना होगा झाड़ू को लेकर, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो देखिए पहली जो बात है, सबसे पहला जो नियम है झाड़ू को लेकर के, वो ये नियम है कि कभी भी घर की झाड़ू को अपनी नजरों के सामने मत आने दें। देखिए इस बात को समझ लीजिए कि झाड़ू को घर में रखते हैं या ऑफिस में रखते हैं, कहीं भी आप अपनी आंखों के सामने ना आने दें, किसी बाहरी व्यक्ति के सामने तो बिल्कुल भी ना आने दें।
झाड़ू को ऐसी जगह छुपा करके रखें जो आपकी आंखों के सामने ना हो। मतलब एक दो बार देखने ठीक है, लेकिन बार बार अगर झाड़ू पर आपकी नजर पड़ रही है तो बहुत ही अशुभ है। और कहीं कोई व्यक्ति घर का जो बाहर का है, जो घर के बाहरी लोग हैं, वो आपके घर की झाड़ू को देखते हैं तो ये बहुत ही अशुभ माना गया है। इसलिए आपको झाड़ू को ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहां पर किसी की भी नजर ना पड़े। दूसरा नियम ये कहता है कि किसी भी हमें पुरानी झाड़ू का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, देखा गया है कि कई लोग आलस में पुरानी झाड़ू का प्रयोग करते रहते हैं, उसी से साफ सफाई करते रहते हैं। वास्तुशास्त्र के हिसाब से ये बहुत ही ज्यादा अशुभ है। ऑफिस हो या घर हो, कभी भी टूटी झाड़ू का इस्तेमाल करके हमें घर की साफ सफाई नहीं करनी चाहिए। इससे हमारे घर पर परेशानियां आती हैं, दिक्कतें आती हैं। हम कोई भी कार्य शुरू करते हैं उसमें लगातार बाधा आनी शुरू हो जाती है। तीसरा नियम ये कहता है कि झाड़ू कभी भी खड़ी करके नहीं रखनी चाहिए। ये बहुत ही ज्यादा अपशकुन होता है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, झाड़ू को कभी भी खड़ी करके नहीं रखना चाहिए, झाड़ू को हमेशा लेटा करके रखना चाहिए। चौथा नियम है, शाम के वक्त कभी भी घर में झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति झाड़ू शाम को लगाता है तो मान के चलिए उस व्यक्ति के घर से माता लक्ष्मी जी कभी वास नहीं करने आएंगी, माता लक्ष्मी जी उससे रुष्ट हो जाएंगी। पांचवा नियम है दोस्तों, झाड़ू को लेकर आपको ये ध्यान रखना होगा, झाड़ू को आप कभी भी लांघे मत। आप अपने पांव से झाड़ू को कभी भी लांघ कर ना निकले। हमने आपको पहले ही बता दिया है कि झाड़ू को माता लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है। झाड़ू को लेकर माता लक्ष्मी जी से बहुत ज्यादा तात्पर्य जुड़े हुए हैं, तो कभी भी झाड़ू से अपना पांव मत लांघिएगा, झाड़ू के ऊपर से कभी भी गुजरिएगा मत। आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखनी होंगी ये बातें। छठा नियम ये कहता है कि झाड़ू को कभी भी गंदगी वाली जगह पर नहीं रखना चाहिए, मतलब बाथरूम के बगल में नहीं रखना चाहिए, शौचालय के बगल में नहीं रखना चाहिए। ऐसा अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से दोस्तों माता लक्ष्मी जी आपसे नाखुश हो जाएंगी। अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं इस बात का जरा विशेष करके आप ध्यान रखिएगा। झाड़ू को अगर आप धोते हैं तो स्वच्छ जल से, एकदम साफ सुथरे पानी से ही धोएं। कभी भी किसी गंदे पानी से अपनी झाड़ू को मत धोइएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो अभी तक हमने आपको झाड़ू को लेकर वो नियम बताए हैं जो आपको जानने जरूरी थे कि आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए झाड़ू को लेकर के। अब आपको हम वो नियम बताने जा रहे हैं कि झाड़ू को लेकर के आपको ऐसा कौन से प्रयोग करने चाहिए जिससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिले और आपके जीवन काल में धन का आगमन बहुत तेजी से हो। हम आपको नियम बताएंगे, उससे पहले आपसे निवेदन है दोस्तों कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले जाकर के आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी पहले जाकर के लिख दीजिए। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर सकारात्मक शक्तियों का वास रहे, आप चाहते हैं कि आपके घर में कभी भी कोई भी नकारात्मक शक्ति ना हो, तो ध्यान रखिएगा जैसे सूर्य उदय होता है तुरंत ही झाड़ू लगा दीजिए। ये बहुत ही शुभ माना गया है। ये हम आपको स्टार्टिंग में ही बता चुके हैं। एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग शुक्रवार के दिन झाड़ू लगा रहे हैं तो घर के मुख्य द्वार पर पहले थोड़ा सा सेंधा नमक डाल करके झाड़ू लगाएं।
ये बहुत ही शुभ है। अगर आप सूर्योदय के बाद शुक्रवार के दिन थोड़ा सा सेंधा नमक घर के मुख्य द्वार पर डालकर लगाते हैं तो इससे माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो जाती हैं। दूसरा माना गया है, अगर आप कभी भी झाड़ू खरीदने जा रहे हैं तो शनिवार के दिन झाड़ू खरीदने के लिए सबसे ज्यादा शुभ दिन माना गया है। अगर शनिवार के दिन झाड़ू खरीद कर लाते हैं तो वास्तुशास्त्र के हिसाब से ये बहुत ही ज्यादा शुभ है। तीसरा ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो आपके घर की झाड़ू है उसको आप लोग पश्चिम दिशा में रखें। अगर आप लोग घर की झाड़ू को पश्चिम दिशा में रखते हैं तो आपके घर में सकारात्मक शक्तियों का वास होगा, आपको भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी, आपको बैकुंठ की प्राप्ति होगी और आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में आपको सफलता ही मिलेगी। और अगर आप झाड़ू को उत्तर दिशा में अपने घर में रखते हैं तो मान के चलिए धन संबंधित जितने भी आप निर्णय लेंगे उससे आपको फायदा ही होगा। धन का आगमन आपके जीवन में बहुत तेजी से हो जाएगा। आपके जीवन काल से धन संबंधित जितनी भी परेशानियां हैं वो चली जाएगी। अब आपको जो हम बताने जा रहे हैं वो बहुत ध्यान से सुनिएगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों होता क्या है कि एक बात कही गई है, अगर आपको झाड़ू सपने में दिखती है तो ये बहुत ही ज्यादा शुभ है, लेकिन किस तरीके से बहुत ज्यादा शुभ है ये आप जान लीजिए। अगर आप सपने में देख रहे हैं कि आप झाड़ू लगा रहे हैं तो ये अशुभ माना गया है। अब आपको सावधान होने की जरूरत है। मान लीजिए आप कोई प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं, पैसों का निवेश करने जा रहे हैं शेयर मार्केट में या किसी भी जगह, अब आपको सावधान होना चाहिए। ऐसी जगह पर पैसा मत लगाइए जहां पर फिफ्टी फिफ्टी का चांस हो कि आपका पैसा वापस आएगा। सपने में अगर आप खुद झाड़ू लगा रहे हैं तो ये बहुत ही ज्यादा अशुभ माना गया है। ये आपको एक संकेत होता है कि पैसों को ऐसी जगह मत लगाइएगा जहां से पैसे आने के चांसेस फिफ्टी फिफ्टी टाइप के हैं। आप समझ रहे हैं ना दोस्तों, इसको बहुत ध्यान रखिएगा। दूसरा, अगर आप सपने में देखते हैं कि आप मंदिर में झाड़ू लगा रहे हैं तो मान के चलिए अब आपके जो कठिनाइयों वाले दिन थे वो चले जाएंगे, आपके कष्ट वाले जो दिन थे वो खत्म हो जाएंगे और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगी। ये बहुत ही ज्यादा शुभ बताया गया है। अब मान लीजिए आप सपने में ये देखते हैं कि आपके कोई भी घर का व्यक्ति झाड़ू लगा रहा है तो ये उसके लिए बहुत ही शुभ संकेत है। मान के चलिए आपका जानने वाला व्यक्ति जो आपके सपने में झाड़ू लगा रहा है उसका समय आने वाला है। ऐसी बातें दोस्तों, ये कुछ ऐसी बातें हैं झाड़ू को लेकर जो आपको जानना जरूरी था। अब आपको हम एक प्रयोग बता देते हैं। अगर आप इस प्रयोग को करते हैं, इस उपाय को करते हैं तो आपके जीवन में धन का आगमन बहुत तेजी से हो जाएगा। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन होता है। इस दिन किया गया उपाय कभी खाली नहीं जाता। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये उपाय ये पांच शुक्रवार का उपाय है। ये उपाय अगर आप करेंगे तो माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा। आपको करना सिर्फ यही है कि ये एक शुक्रवार को, मतलब पहले शुक्रवार से जब ये उपाय आप करने जा रहे हैं उससे पहले आप तामसिक भोजन छोड़ दीजिएगा। तामसिक से मतलब है शराब, मदिरा, नॉनवेज, इन सब चीजों को बिल्कुल त्याग दीजिएगा, वरना आपकी ये जो पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। आपको माता लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं मिलेगा। आपको करना सिर्फ ये है कि पांच शुक्रवार आपको किसी भी झाड़ू के नीचे जो है, घर की जो झाड़ू है उसके नीचे दो लौंग दबा देनी है और एक काली मिर्च दबा देनी है। इसको पहले शुक्रवार के बाद दूसरे शुक्रवार को किसी भी लाल कपड़े में रख देना है। फिर ऐसे लगातार आप जितने भी शुक्रवार इलायची और लौंग दबा रहे हैं, फिर इसको लेकर लाल कपड़े में रख दीजिए और इसको मौली धागे से बांध करके अपनी अलमारी में रख दीजिए। उसको वहीं पर पड़े रहने दीजिए और दिवाली के समय इसको निकाल करके किसी की बहती नदी में बहा दीजिए। दोस्तों, दिवाली तक आपके पास पैसे आने के रास्ते बंद हो गए थे, वो आते रहेंगे और दिवाली के बाद जब इसको जब बहती हुई गंगा में बहा देंगे तो आपके जीवन में आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ये कुछ ऐसे उपाय हैं झाड़ू को लेकर के जो आपको जानना जरूरी था। हमने आपको एक एक उपाय बता दिया है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।